मार्क्स का। ये जो ट्वेंटी मार्क्स होते हैं ये स्कूल की तरफ से लगते हैं आपके, ये जो ट्वेंटी मार्क्स हैं, तो एट्टी प्लस ट्वेंटी हो गया हंड्रेड। ये तो बात हुई पेपर कितने मार्क्स का है, यहाँ से मैं लाइन लगा देती हूँ। अब आप देखिए जो जो फर्स्ट यूनिट है ना, इसमें आते हैं आपके lesson one, two, three, four and five. ये जो पांच चैप्टर है ना, इन पांच चैप्टर में से आपको ट्वेंटी सिक्स मार्क्स का आएगा। इस पोर्शन को केमिस्ट्री बोलते हैं। नेक्स्ट जो आपका है वर्ल्ड ऑफ लिविंग, ये बायोलॉजी का पार्ट है। इसमें कौन कौन से चैप्टर आएंगे? सिक्स, ये सिक्स, इसके बाद एट, नाइन, नाइन थोड़ा सा कट हो चुका हो, इसके ऊपर वीडियो बनी हुई है कि नाइन चैप्टर को आपने कहाँ तक करना है। ये बायोलॉजी में कौन से चैप्टर आएंगे? सिक्स, एट, नाइन। और ये जो नेचुरल रिसोर्सेज है इसमें आएगा फोर्टीन एंड फिफ्टीन। ये चैप्टर बड़े इजी होते हैं, आपने इजीली करने हैं। तो बायोलॉजी की अगर मैं बात करूँ ट्वेंटी थ्री प्लस फाइव कितने हो गए? Twenty three plus five twenty eight. तो ट्वेंटी एट मार्क्स का जो है बायोलॉजी में से आपको आएगा। अब ये जो मिडल वाले रह गए ना chapter, natural phenomena, effect of current, तो नेचुरल फिनोमिना में से बारह नंबर का पेपर आएगा। नेचुरल फिनोमिना कौन सा? Tenth chapter and eleven chapter. Effect of current कौन सा chapter? Twelve chapter and thirteen chapter. तो इस तरह से आपका ट्वेंटी सिक्स मार्क्स का पेपर किस कहाँ से आएगा? फिजिक्स में से। तो अब दोबारा से देख लेते हैं, ट्वेंटी सिक्स मार्क्स का आएगा केमिस्ट्री में से। फिजिक्स का अगर हम बात करें तो फिजिक्स का भी कितना मार्क्स का आएगा? ट्वेंटी सिक्स मार्क्स का, ठीक है। और बायोलॉजी की अगर बात करें तो बायोलॉजी में से पेपर कितने मार्क्स का आ रहा है? ट्वेंटी एट का। अब अगर बच्चों इनको टोटल करेंगे तो बताइए कितना हो गया? ये बच्चों टोटल आपका हो गया एट्टी मार्क्स का पेपर। यहाँ तक आपको समझ आ गया। मैंने आपको बोला है कि हम केमिस्ट्री का पोर्शन पहले कंप्लीट करेंगे, दैट इज़ कितने मार्क्स का है वो? ट्वेंटी सिक्स मार्क्स का है। करें किस चैप्टर में से कितने मार्क्स का आएगा, तो बेटा जो जो ये है chapter number one, two, three, four and five, ये पांच चैप्टर ना, तो हो सकता है पहले चैप्टर में से थ्री मार्क्स का आ जाए पेपर, फोर मार्क्स का आ जाए। एसिड बेस वाले सॉल्ट वाले चैप्टर में से फाइव टू सेवन मार्क्स का पेपर आपको आएगा। मेटल्स एंड नॉन मेटल्स वाले में फोर टू फाइव का, कार्बन एंड कंपाउंड्स वाले में थ्री टू फोर का। कार्बन एंड कंपाउंड वाला चैप्टर थोड़ा सा कट गया हुआ है, वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगी, न्यू सिलेबस करके बनाया हुआ पहले से। नेक्स्ट है पीरियोडिक क्लासिफिकेशन। पीरियोडिक क्लासिफिकेशन में फोर टू सेवन मार्क्स का पेपर आएगा, फोर टू सेवन मार्क्स का पेपर आएगा। क्लियर। तो सबसे इंपॉर्टेंट तो ये चैप्टर है, इसमें से केस स्टडीज़ काफ़ी आती हैं। केस स्टडी के बारे में भी आपको सैम्पल पेपर जो शेयर किया था उसमें केस स्टडीज़ वगैरह थी। तो बेटा ये है, इसलिए हम सबसे पहले अब स्टार्ट कौन सा पोर्शन करने वाले हैं? केमिस्ट्री का पोर्शन स्टार्ट करने वाले हैं। केमिस्ट्री में सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है वो होता है केमिकल इक्वेशंस वाला। तो केमिकल इक्वेशंस को कैसे बैलेंस करते हैं, क्योंकि उसमें से ज़रूर आपको पेपर में पूछा जाएगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको वो वीडियो भेजने वाली हूँ और आपने सबने वो वीडियो अच्छे से भेजनी है। उसके बाद मैं आपको टाइप्स भेजूँगी। क्लियर। तो इस तरह से हम तीन थ्री डेज़ में जो है चैप्टर वन को कंप्लीट करेंगे। अपनी बुक को साइड बाय साइड ओपन करके रखना और जो मैंने अभी वीडियो में समझाया है इसको दोबारा से रिवाइंड करके देख लो और कॉपी पे नोट डाउन कर लो, ठीक है। सबसे पहले हम केमिस्ट्री का पोर्शन कंप्लीट करेंगे ताकि हमारे 26 में से 26 मार्क्स आ जाए। Thank you for watching.